तो चलिए आज की इस वीडियो क्लास में सभी बच्चों का स्वागत है और आज हम लोग प्रश्नावली छह दशमलव एक अध्याय छह, जो हमारा अध्याय है त्रिभुज और उनके उसके गुण, ठीक है? त्रिभुज और उसके गुण का जो प्रश्नावली छह दशमलव एक है उसको हम लोग आज बनाने वाले हैं। तो चलिए हम लोग इसको प्रश्न को शुरू करते हैं। तो बच्चों पहला प्रश्न है इसमें x का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है? यहाँ पे तीन त्रिभुज दिए गए हैं और तीनों त्रिभुज में से दो जो कोण है वो दिया हुआ और तीसरा कोण हमें ज्ञात करना यानी हमें मालूम करना है। तो चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है बच्चों यहाँ पर देखिए, प्रश्नावली छह दशमलव एक, एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर एक हमारा त्रिभुज दिया हुआ है। बच्चों सबसे पहला जो गुण है त्रिभुज और उसके गुण में सबसे पहला गुण जो है त्रिभुज का यह होता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों की जो कोण होते हैं उनका जोड़ 180 डिग्री होता है, ठीक है। तो मान लीजिए कि त्रिभुज में तीन कोण है, कितने कोण है बच्चों? एक, दो, तीन, ठीक है। यह कोण एक है, यह कोण दो है, यह कोण तीन है। तो इन तीनों कोणों का जो माप होता है वह 180 डिग्री होता है। तो चलिए हम लोग इसको हल करते हैं। तो मान लेते हैं त्रिभुज में बच्चों एंगल एक, एंगल दो प्लस एंगल तीन, कोण को इंग्लिश में एंगल कहते हैं, ठीक है। तो एंगल एक या कोण दो प्लस कोण तीन बराबर 180 डिग्री। तो तीनों कोणों का माप क्या होता है बच्चों? 180 डिग्री होता है। यहां पर एक कोण 80 डिग्री है, एक कोण 40 डिग्री है और एक कोण हमें ज्ञात करना है। तो पहला कोण क्या है, कितना डिग्री है बच्चों? 80 डिग्री प्लस दूसरा कोण कितना है बच्चों हमारा? 40 डिग्री प्लस तीसरा कोण हमारा x है जो ज्ञात करना है। तो हम इसको लिख देंगे x degree, आप इसे कोण दर्शा सकते हैं, बराबर 180 डिग्री, ठीक है। तो 80 डिग्री और 40 डिग्री कोण को जब हम जोड़ेंगे तो 120 डिग्री होगा। तो हम इसे जोड़ के लिखेंगे बच्चों, कोण 120 डिग्री प्लस यहां पर कोण x degree बराबर 180 डिग्री, ठीक है। अब हम x का मान ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे बच्चों, लिखेंगे कोण x degree बराबर 180 डिग्री और यह जो कोण 120 डिग्री का है यह जब बराबर के इधर ले जाएंगे तो यह प्लस का चिन्ह है, यानी यह प्लस 120 डिग्री है और जब ये बराबर के उधर जाएगा तो यह माइनस हो जाएगा, तो माइनस कोण 120 डिग्री, ठीक है। तो कोण x degree बराबर 180 डिग्री में से जब 120 डिग्री को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों हमारा? 60 डिग्री। तो एंगल x बराबर एंगल साठ डिग्री, ठीक है? तो यह हमारा हो जाएगा बच्चों साठ डिग्री। तो पहला प्रश्न का जो उत्तर आएगा क्या आएगा? साठ डिग्री। आप इसको साफ साफ स्पष्ट लिखती हूं मैं, यहाँ गलत हो गया है। कोण एक्स डिग्री बराबर कोण साठ डिग्री, ठीक है? तो यह हमारा उत्तर आया साठ डिग्री, यानी एक कोण अस्सी डिग्री है, एक कोण चालीस डिग्री है, एक सौ बीस डिग्री और तीसरा कोण है साठ डिग्री, और यह तीनों का जोड़ मिलाकर कितना हो गया बच्चों? एक सौ अस्सी डिग्री। चलिए दूसरा प्रश्न करते हैं। यहाँ पे देखिए, एक कोण दिया है पंद्रह डिग्री, दूसरा कोण दिया है पैंतीस डिग्री और तीसरा कोण है एक्स, तो हमें ज्ञात करना है। तो ठीक इसी तरह प्रकार हम लोग जैसे पहला किया वैसे ही हम इसको दूसरा को करेंगे। तो कोण एक प्लस कोण दो प्लस कोण तीन बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। एक कोण पंद्रह है, एक कोण पैंतीस है, तो हम लिख देंगे यहाँ पर एंगल पंद्रह डिग्री प्लस एंगल पैंतीस डिग्री प्लस यहाँ पे एंगल एक्स डिग्री बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। पंद्रह और पैंतीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों? पचास डिग्री। तो angle पचास degree plus angle X degree बराबर एंगल एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। अब एंगल एक्स डिग्री निकालने के लिए हमें क्या करना होगा बच्चों? एंगल 180 डिग्री माइनस यह 50 डिग्री एंगल जो प्लस चिन्ह है, जब हम बराबर के इधर लेकर जाएंगे एक्स का मान निकालने के लिए तो यह माइनस हो जाएगा, माइनस एंगल 50 डिग्री। तो एंगल एक्स डिग्री बराबर 180 माइनस 180 डिग्री में से जब हम एंगल 50 डिग्री को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों हमारा? 130 डिग्री, ठीक है। कितना हो जाएगा? 130 डिग्री। अब हम 15 डिग्री और 35 डिग्री 50 डिग्री हुआ और x का मान क्या निकल गया बच्चों? 130 डिग्री, और यहां पर हम लिख सकते हैं 130 डिग्री x का मान। अब 130 डिग्री में जब हम 50 जोड़ेंगे तो इन तीनों का माप क्या हो जाएगा बच्चों? 180 डिग्री, ठीक है। ठीक उसी प्रकार इस प्रश्न में 80 डिग्री है, यह 40 डिग्री है और यह क्या मान हो जाएगा बच्चों? 60 डिग्री x का, और इन तीनों का जोड़ क्या हो जाएगा? 180 डिग्री। चलिए यहाँ पे तीसरा प्रश्न है, देखिए ये एक त्रिभुज दिया है, एक दो तीन, दो कोण का हमें मान ज्ञात है और तीसरे कोण का मान हमें ज्ञात करना है। तो कोण एक प्लस कोण दो प्लस कोण तीन बराबर 180 डिग्री। एक कोण का मान 50 है, एक कोण का मान 40 है, तो 50 डिग्री प्लस कोण 40 डिग्री प्लस कोण एक्स डिग्री बराबर कोण 180 डिग्री।
पचास और चालीस कितना हो गया बच्चों? नब्बे। तो यह हो गया नब्बे डिग्री। ठीक है बच्चों? नब्बे degree plus angle x degree बराबर एंगल 180 डिग्री। अब x degree का मान निकालेंगे तो कोण x degree बराबर एंगल 180 डिग्री माइनस एंगल 90 डिग्री। तो एंगल x degree बराबर एंगल 90 डिग्री, यानी इसका मान क्या हो गया बच्चों? 90 डिग्री। 50 और 40 90, 90 और 90 180। तो आप इस प्रकार इसे लिख भी सकते हैं, 50 degree angle plus 40 degree angle plus 90 degree angle बराबर 180 डिग्री एंगल, यानी त्रिभुज के तीनों कोणों की संख्या कितना होगा? 180 डिग्री।
तो चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं कौन सा है। दूसरा प्रश्न कह रहा है बच्चों, एक समकोण त्रिभुज का एक न्यून कोण 35 डिग्री का है, तो दूसरे न्यून कोण का मान बताइए। सबसे पहले तो बच्चों हम ये समझेंगे कि समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं और न्यून कोण क्या होता है। ठीक है, तो समकोण त्रिभुज जो होता है बच्चों, समकोण त्रिभुज वह त्रिभुज होता है जिसमें एक कोण जो है कम से कम 90 डिग्री का हो। ठीक है, समकोण त्रिभुज उस त्रिभुज को कहते हैं जिसका एक कोण 90 डिग्री का होता है। ठीक है, उसे हम समकोण त्रिभुज कहते हैं। और न्यून कोण किसे कहते हैं बच्चों? न्यून कोण उसे कहते हैं वह कोण होता है जो 90 डिग्री से कम होता है। न्यून कोण कौन सा होता है बच्चों? जो 90 डिग्री से कम कोण होते हैं वह न्यून कोण होते हैं। जैसे 50 न्यून कोण है, <coughs> सॉरी 40 डिग्री न्यून कोण है, क्योंकि यह 90 डिग्री से कम है। तो चलिए इस प्रश्न को हम लोग हल करते हैं। तो देखिए बच्चों, इस प्रश्न में कहा कह रहा है कि एक कोण जो है वो कितना है न्यून कोण? 35 डिग्री का, और यह समकोण त्रिभुज है तो एक कोण क्या है? 90 डिग्री। तो हमें दूसरा न्यून कोण का मान ज्ञात करना है। तो देखिए दूसरा प्रश्न, जैसा कि हमको पता है बच्चों कि त्रिभुज में तीन कोण होता है और वह तीनों कोणों का माप जो होता है 180 डिग्री होता है। ठीक है, अब प्रश्न में दिया गया है समकोण त्रिभुज का समकोण त्रिभुज है, तो सबसे पहले हम ये लिखेंगे कि समकोण त्रिभुज का एक कोण जो है वह 90 डिग्री होता है। दूसरा जो कोण हमें दिया है किताब में, प्रश्न में, दूसरा कोण कितने डिग्री का है बच्चों? वह एक क्या है? न्यून कोण है, न्यून कोण है, और वह कितना है? वह है एंगल 35 डिग्री का। कितने का है बच्चों? 35 डिग्री का। तो हमें तीसरा न्यून कोण ज्ञात करना है। तो एक कोण 90 डिग्री है तो हम यहाँ पे लिखेंगे कोण 90 डिग्री जोड़ दूसरा कोण हमारा 35 डिग्री दिया है।
कोण 35 डिग्री। और तीसरा कोण जो हमें न्यून कोण ज्ञात करना है उसे हम x मान लेते हैं और यहाँ एंगल 180 डिग्री, तीनों का माप क्या है? 180 डिग्री है। तो 90 और 35 को क्या करेंगे बच्चों, हम 90 और 35 को जोड़ देंगे तो 90 और 30 120 यानी 125, तो यह हो गया 125 degree plus angle x degree बराबर एंगल 180 डिग्री। अब हमें x डिग्री का मान ज्ञात करना है, तो एंगल x डिग्री बराबर एंगल 180 डिग्री माइनस यह 125 जब बराबर के हम लोग इधर लेकर आएंगे तो यह माइनस हो जाएगा एंगल 125 डिग्री। अब एंगल x डिग्री बराबर 180 डिग्री में से जब हम 125 डिग्री को घटाएंगे तो कितना बच जाएगा बच्चों हमारा 55 डिग्री। अब देखिए यह 55 डिग्री जो है बच्चों वह 90 डिग्री से कम है और यह एक न्यून कोण है, और यह 35 डिग्री 90 डिग्री से कम है, यह एक न्यून कोण है। तो हमारा उत्तर क्या आया, दूसरा न्यून कोण, तो यहां हम लिखेंगे दूसरा न्यून कोण कितना हो गया बच्चों, 55 डिग्री। ये पहला न्यून कोण है, इसमें यहाँ पे दूसरा लिखा है लेकिन ये पहला यानी कि एक न्यून कोण यहाँ पे दिया है ना बच्चों, देखिए एक न्यून कोण 35 डिग्री का है, ठीक है, तो दूसरा न्यून कोण 55 डिग्री का है, ठीक है बच्चों।
तो चलिए बच्चों हम लोग पढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न कह रहा है एक समबाहु त्रिभुज के तीनों कोणों की माप क्या होगी। ठीक है, तो एक समबाहु त्रिभुज के तीनों कोणों की माप क्या होगी, तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे बच्चों की समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं। ठीक है, समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं, तो चलिए देखते हैं, ये वाला प्रश्न हम करते हैं। देखिए बच्चों, समबाहु त्रिभुज उसे कहते हैं जिसकी तीनों भुजाएं और कोण बराबर हो। अब देखिए यहां पर एक त्रिभुज बना हुआ है और त्रिभुज की तीन भुजाएं होती हैं। कितनी भुजाएं होती हैं बच्चों? त्रिभुज की तीन भुजाएं होती हैं। पहला ये भुजा, दो और तीन। मान लीजिए हम इसे लिख देते हैं ए बी सी। ठीक है, तो समबाहु त्रिभुज की जो भुजा है, तो सबसे पहले हम ए बी भुजा लिखेंगे। ए बी भुजा, ए और बी एक भुजा है, बी और सी दूसरी भुजा है, तो ए बी बी सी के बराबर, और तीसरी भुजा क्या है, ए सी, और यह ए सी के बराबर, यानी ए बी और बी सी और ए सी, ये तीनों भुजाएं एक समान होंगी। अब ए बी बी सी के बराबर है, बी सी ए सी के बराबर है, और यह हमेशा ध्यान रखिएगा कि ए बी भी जो है वह ए सी के, यानी ए बी भुजा भी जो है वह ए सी भुजा, यानी ए बी भुजा ए सी भुजा के बराबर, ए बी भुजा इसके बराबर, तीनों भुजाएं बराबर होंगी। ठीक है, पहला बात।
दूसरा बात है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक कोण, यह दो कोण और यह तीन कोण, ठीक है। तो कोण एक बराबर होना चाहिए कोण दो के बराबर होना चाहिए कोण तीन के, और कोण एक भी जो है वह बराबर होना चाहिए कोण तीन के, यानी तीनों कोण एक दूसरे के बराबर और तीनों भुजाएं, यह भुजा, यह भुजा और यह भुजा, तीनों भुजा बराबर होनी चाहिए। तो हम इसे कौन सी त्रिभुज कहेंगे? समबाहु त्रिभुज। अब प्रश्न में कह रहा है कि तीनों कोणों की माप क्या होगी, तो चलिए इसको हम करते हैं। जैसा कि हमको पता है बच्चों कि कोई भी त्रिभुज हो उसके तीनों कोणों की माप 180 डिग्री होती है। तो देखिए कोण एक प्लस कोण दो प्लस कोण तीन बराबर 180 डिग्री कोण, हमें पता है, ठीक है। अब आप देखिए तीनों कोणों की माप बराबर होगी और तीनों कोणों का माप जो है वो 180 डिग्री होना चाहिए। तो तीनों कोणों की माप अगर बराबर होगी तो 180 को जब आप तीन भाग में बांटेंगे तो कितना आएगा बच्चों? 60 60 60। तो कोण एक 60 डिग्री प्लस कोण दो 60 डिग्री प्लस कोण तीन 60 डिग्री बराबर, जब तीनों को बच्चों हम जोड़ते हैं, जब हम तीनों को जोड़ेंगे 60 60 120, 60 180, तो यह आ जाएगा 180 डिग्री, ठीक है। तो समबाहु त्रिभुज के तीनों कोणों की माप क्या होगा बच्चों? 180 डिग्री। तो यह आपका उत्तर हुआ। और हर कोण कितना होगा? 60 डिग्री का, यानी समबाहु त्रिभुज का तीनों कोण कितना होना चाहिए? 60 डिग्री। यह 60 डिग्री हो, दूसरा कोण 60 डिग्री और तीसरा कोण भी 60 डिग्री, तीनों 60 डिग्री। और तीनों कोणों का माप क्या होगा? 180 डिग्री। तो समबाहु त्रिभुज के तीनों कोणों की माप क्या होगी बच्चों? 180 डिग्री। और यह होगा आपका आंसर। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं चौथे प्रश्न की ओर। देखिए बच्चों, चौथा प्रश्न क्या कह रहा है। यहाँ पर एक त्रिभुज दिया गया है, एक कोण 140 डिग्री है, दूसरा कोण y है और तीसरा कोण y है। पहले हम इस बात का मतलब समझेंगे। Y और y कहने का यहाँ तात्पर्य यह है कि यह दोनों कोण बराबर है, यह भी y कोण है और यह भी y कोण है। इसका अर्थ हुआ कि दो कोण बराबर है, y y, ठीक है। सबसे पहले बात तो ये हुआ। तो क्या है, चित्र 6.23 के आधार पर निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ इस प्रश्न के से हमको एक चीज ज्ञात होता है कि यह y और यह y दोनों कोण बराबर है। और अगर आप ध्यान से देखें या हम इसको नाप के भी देखें तो यह भुजा और यह भुजा बराबर है, ठीक है। यह भुजा और यह भुजा बराबर लग रही है और यह भुजा लंबी है।
तो सबसे पहले क्या करना है बच्चों, हमको y का मान बताइए। क्या करना है बच्चों में, y का मान ज्ञात करना। तो चलिए हम लोग y का मान सबसे पहले हम ज्ञात करते हैं। तो देखिए यहाँ प्रश्न को मैंने बनाया है y कोण, y कोण 140 कोण। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों, ये हमें पता है कि किसी भी त्रिभुज का कोण एक प्लस कोण दो प्लस कोण तीन बराबर कोण 180 डिग्री। तीनों कोणों का माप जो होता है 180 डिग्री होता है। अब देखिए एक कोण y है, दूसरा कोण y है और तीसरा कोण 140 डिग्री। तो हम यहां लिखेंगे कोण y प्लस कोण y प्लस कोण 140 डिग्री बराबर कोण 180 डिग्री। ठीक है, अब एक y में जब एक y जोड़ेंगे तो कितना होगा बच्चों, दो y होगा। तो हम इसको लिखेंगे यहाँ पे दो y कोण दो y प्लस कोण 140 डिग्री बराबर कोण 180 डिग्री। ठीक है, तो कोण दो y बराबर कोण 180 डिग्री माइनस यह प्लस 140 डिग्री का जो कोण है, जब बराबर के हम इधर ले जाएंगे तो यह प्लस माइनस हो जाएगा, तो माइनस कोण 140 डिग्री। अब कोण दो वाई बराबर 180 में से 140 माइनस करेंगे तो कितना बच जाएगा बच्चों, कोण 40 डिग्री। अब y बराबर कोण y बराबर 40 डिग्री बटे दो। ठीक है, तो दो से यह कितने बार में गया, 20 बार में, तो कोण y बराबर कोण 20 डिग्री। ठीक है, तो कोण y बराबर कितना आ गया बच्चों, कोण 20 डिग्री। तो यह y जो है कितना हो गया, 20 डिग्री है, और यह y जो है बच्चों कितना है, 20 डिग्री है। अब ऐसा त्रिभुज जिसमें दो कोण बराबर होते हैं और तीसरा कोण अलग होता है, ऐसा त्रिभुज जिसमें दो कोण एक दूसरे के बराबर हो, वो भी कौन से कोण बच्चों, सामने वाले कोण। देखिए यह y इसके सामने है, ठीक है, जस्ट इसके सामने है, एक y दूसरे y के सामने है, तो वह कोण जो दो बराबर होते हैं आमने सामने और भुजाएं जिसकी दोनों बराबर होती हैं उसे हम समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। तो यहाँ पूछ रहा है प्रश्न, त्रिभुज का प्रकार बताइए। ठीक है, दूसरा, तो सातवां का जो दूसरा उत्तर होगा वह क्या होगा बच्चों, सम द्विबाहु, समद्विबाहु त्रिभुज इसका उत्तर होगा। क्या होगा बच्चों, समद्विबाहु त्रिभुज। इसका प्रकार क्या है, समद्विबाहु त्रिभुज है। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न देखिए बच्चों क्या कह रहा है, एक त्रिभुज का पहला कोण दूसरे और तीसरे कोण के माप के योग के बराबर है। ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा प्रश्न को। एक त्रिभुज है जिसका एक कोण जो है बच्चों, वह दूसरे और तीसरे कोण के माप के योग के बराबर है तथा दूसरा कोण तीसरे कोण के माप के बराबर है। इस त्रिभुज को आप क्या नाम देंगे? तो हमें बताना कि इस त्रिभुज को हम क्या नाम देंगे। तो चलिए हम लोग इसको पहले देखते हैं कि प्रश्न में क्या दिया है। मान लेते हैं बच्चों, माना पहला कोण जो है वह कोण एक है, दूसरा यहां पर हम एक त्रिभुज भी बना लेते हैं, कोण एक, कोण दो, कोण तीन, ठीक है। दूसरा कोण दो है, तीसरा कोण तीन है। अब हम यहां देखेंगे प्रश्न में पढ़ेंगे। दूस, पहला कोण दूसरे और तीसरे कोण के माप के योग के बराबर है। तो हम प्रश्न के हिसाब से पहला कोण दूसरे कोण और तीसरे कोण के योग, योग का मतलब होता है जोड़, ठीक है। तो पहला कोण दूसरे और तीसरे कोण के माप के बराबर है, ठीक है। इस तरह से हम इसको लिखेंगे, पहला कोण दूसरे और तीसरे कोण के माप के योग के बराबर है। तो हमने इसको ऐसे लिख लिया। अब देखिए प्रश्न में क्या कर रहा है, तथा दूसरा कोण तीसरे कोण के माप के बराबर, यानी दूसरा कोण तीसरे कोण के बराबर है। तो हम यहां लिखेंगे तथा दूसरा कोण जो है वह तीसरे कोण के बराबर है। तो यह प्रश्न में दोनों दिया हुआ है और यह पूछ रहा है यह कौन सा त्रिभुज है, ठीक है। तो यहां पर हम इस लिखेंगे कि इस त्रिभुज के दो कोण बराबर हैं, इस त्रिभुज के दो कोण बराबर हैं, हमने यह लिखा क्योंकि देखिए कोण दो कोण तीन के बराबर ये प्रश्न में दिया हुआ है। तो इससे हमें यह पता चला कि ये दो, दो कोण है, यानी एंगल टू और एंगल तीन एक दूसरे के बराबर है और यह आमने सामने भी है। तो बच्चों जो किस त्रिभुज में दो कोण जब एक दूसरे के बराबर होते हैं तो वह एक समद्विबाहु त्रिभुज होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे यह एक समद्विबाहु, समद्विबाहु त्रिभुज है। तो क्या है बच्चों, यह एक समद्विबाहु त्रिभुज है।